नमस्कार, आप सभी का स्वागत है my green garden YouTube channel में। आज हम लगाएंगे गुलदाउदी की कटिंग। गुलदाउदी की कटिंग लगाने के लिए हमें लेना है 300 सौ एम एल पानी और किसी भी कंपनी का रूटिंग हार्मोन्स। तो ये रूटिंग हार्मोन्स टू टी स्पून हम ले रहे हैं। 300 सौ एम एल पानी में टू टी स्पून रूटिंग हार्मोन्स लेकर हमें अच्छी तरह से घोलना है और फिर गुलदाउदी की कटिंग को इस पानी में हमें डिप करना है। जो कटिंग आप लें उसको मीडियम साइज़ के लिए, ना तो बहुत ज़्यादा पुरानी और ना ही बहुत ज़्यादा नई कटिंग लेनी है। तो अब इस कटिंग को हमें इस पानी में डिप करके रख देना है दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए ये कटिंग मीडियम साइज़ की है। अब इसमें डुबो के हम रख दे रहे हैं दो से तीन मिनट के लिए, ताकि ये जो घोल है इनकी पत्तियाँ इसको एब्जॉर्ब कर सकें, जिससे फंगस लगने की संभावना बहुत कम रहती है। अब पत्तियों की तरफ से रखे थे, फिर इसको हम पलट के इसकी डंठल की तरफ से यानी कि इसकी ब्रांच की तरफ से रख देंगे, जिससे इनकी ब्रांच स्मूथ हो जाए और इसमें रूट जल्दी से आ सके। तो चलिए अब इस घोल से हम इन कटिंग को निकाल के रख दे रहे हैं और सॉइल को तैयार कर लेंगे। तो ये जो सॉइल है पचहत्तर परसेंट नॉर्मल garden सॉइल और पच्चीस परसेंट ऑर्गेनिक खाद ले रहे हैं। ऑर्गेनिक खाद आप गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट या फिर किचन वेस्ट की जो खाद होती है उसको भी ले सकते हैं। अब इसको हमें मिक्स करके एक छिछले आकार का कोई भी पॉट लेना है, उसमें होल बना रहना चाहिए। होल पे हम कोई भी कंकड़ रख के इस मिक्सचर को भर के अपने हाथों से प्रेस करके सेट कर लेंगे। अब ये जो कटिंग है इसको हमें बराबर इसकी जो ब्रांच है कर लेना है, क्योंकि इसमें हमें रूटिंग हार्मोन्स लगाना है। आप रूटिंग हार्मोन्स के तौर पर जो जो सिनेमन स्टिक आती है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। सिनेमन स्टिक को आप पीस लीजिए और किसी भी आप छोटे से डिब्बे में रखकर इस तरह से इस तरह से रूटिंग हार्मोन्स की जगह प्रयोग कर सकते हैं। दो से ढाई इंच हमें इस ब्रांच में रूटिंग हार्मोन्स को लगा देना है। अब ये जो हम सॉइल को तैयार करके इस पॉट में भरे हैं, इसमें एक छोटी सी लकड़ी लेकर होल बना देंगे। होल जो हमारी कटिंग है उसे थोड़ा बड़ा ही होना चाहिए। अब इस कटिंग को हम लगाएंगे। होल हम इसलिए लगा बनाए हैं इसमें क्योंकि जब हम इस कटिंग को लगाएंगे तो जो इसमें रूटिंग हार्मोन्स लगा है ये नीचे तक जाए, ऊपर अगर हम होल नहीं बनाएंगे डायरेक्ट ऐसे लगा देंगे तो जो रूटिंग हार्मोन्स ये ऊपर ही रह जाएगा। गुलदाउदी की कटिंग को सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में लगाया जा सकता है। जो पहले लगता है उसका फूल पहले ही कि दिसंबर में ही खिलने लगता है। जो हम दिसंबर में कटिंग लगाते हैं वो फरवरी मार्च में जाके इसका फूल खिलता है। ये दिसंबर का महीना है, इसकी कटिंग को हम अब लगा रहे हैं तो ये जाके मार्च में इसका फूल खिलेगा। इसका फूल काफ़ी सुंदर होता है, लगभग एक से डेढ़ महीने के लिए इसका फूल रहता है। तो ठंडियों में हम गुलदाउदी की कटिंग को लगा के इसका फूल तैयार कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा होता है।
अब इस कटिंग को हम लगा दिए हैं। अब ये जो रूटिंग हार्मोन्स जिस पानी में हम घोले थे, इसी पानी को हम स्प्रे कर देंगे। इस तरह से अपने हाथों से ही छिड़क दे रहे हैं और फिर इसको हम रख देंगे। फिर आगे आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा रिजल्ट आया है। जब भी आपको लगे कि इसमें पानी की कमी है तो आप पानी को दे दीजिए। कटिंग को लगाने के बाद आप डायरेक्ट धूप में ना रखिए। अगर आप सुबह के या दोपहर के टाइम लगा रहे हैं, आप एक दो दिन के बाद ही इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखिए। पहले सेमी साइड में रख दीजिए। फिर आप देखेंगे कि 20 से 25 दिन में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब इस कटिंग को लगाए हुए हमें 25 दिन हो गए हैं। 25 दिन के बाद देखिए कितने अच्छे से इसमें रूट आ गई है, इसका कितना अच्छा ग्रोथ हुआ है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कितनी घनी इसकी जड़ आ गई है। तो इस तरह से आप इसकी कटिंग को लगा सकते हैं। तो इस तरह से सारी कटिंग को हम इस पॉट से निकाल लिए हैं। अब जहाँ पर हमें लगाना है उस पहले उस पॉट को तैयार करते हैं, उसके मिक्सचर को। तो यहाँ पर दो छोटे छोटे पॉट है जिसमें हम नारियल के जो जूट होते हैं उसको रख देंगे या फिर कोई भी कंकड़ रख देंगे, जिससे जब हम पानी डालें तो पानी इकट्ठा ना हो पॉट में, ये निकल जाए। अब ये जो मिक्सचर है यहाँ पर हम 25 परसेंट कोकोपीट, 25 परसेंट ऑर्गेनिक खाद और 50 परसेंट और कुछ मुट्ठियाँ नीम की पत्तियों को डाल दीजिए।
garden soil.
नीम की पत्तियों से इनकी जड़ों में फंगस नहीं लगते हैं और ये काफ़ी मिट्टी हल्की रहती है, जिससे प्लांट का विकास बहुत अच्छे से होता है। अब इन पॉट में हम भर लिए हैं मिक्सचर को। अब हम लगाएंगे गुलदाउदी की कटिंग को। तो बीच में इस तरह से होल बना के गुलदाउदी की कटिंग को हम लगा देंगे। गुलदाउदी बहुत सारी वैरायटी में पाई जा, बहुत सारे कलर में आती है। सफ़ेद colour, purple colour, yellow colour, red, maroon, बहुत सारा कलर होता है। आपको जो भी कलर इसका पसंद हो आप उस कलर में लगा सकते हैं। तो पहले यहाँ पर हम इस कटिंग को लगा देंगे। ये प्लांट थोड़ा और बड़ा हो जाएगा तब इसकी हम टू जी थ्री जी कटिंग करेंगे, जिससे इसका पौधा काफ़ी घना हो और ढेर सारे फूल आएँ। और आप समय समय पर इसमें पानी और खाद डालते रहिए, बहुत अच्छे से इसका विकास होगा।
इसको अब हमें रखना है तेज़ धूप में। गुलदाउदी को तेज़ धूप बहुत पसंद होती है। इस पर पानी डाल के एक दो दिन के लिए इसे हमें साइड में रखेंगे, फिर इसको हम तेज़ धूप में रख देंगे। इसका खूब अच्छे से विकास होगा। इसमें हम खाद पानी टाइम टाइम पर डालते रहेंगे। तो इस तरह से गुलदाउदी की कटिंग को आप बहुत आसानी से अपने घर पे लगा सकते हैं और ढेर सारे फूल पा सकते हैं।
आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर इसी तरह की gardening से संबंधित वीडियो आती रहती है। धन्यवाद।